दोस्तों एक बाफिर से आप सभी का स्वागत है हमारे श्टेडी चैनल राजिंद शर्मा टिप्स में अभी मैं आपको एक पांच मिट की डिक्टिशन बोलने जा रहा हूँ जिसमें कुल 400 सब्द है और जिसकी स्पीड है 80 सब्द प्रतिमिनट तो आप से खुशी दीर में ए टिशन लिखने के लिए तैयार हो जाएए रेडी उपाध्यक्ष महोदे यह ठीक है कि हम प्रगतशील हैं लेकिन हमारी गती में तेजी आने चाहिए स्ट्रम की तरफ हमारा अधिक ध्यान जाना चाहिए जो पंच बर्ष यह योजनाएं हमने बनाई हैं उनमें हमारा लक्ष केबल यह नहीं था कि हम अधिक अन्न पैदा करें हमारा लक्ष यह भी था कि अच्छे आदमी पैदा करें जिससे कि भारत में रहने बाले प्रतेक नागरिक का ठीक बिकास हो इस बात से शेहमत हूं की राज्यों में जहां बहुमत के आधार पर विरोधी दल की सरकारें हैं उनको तोड़ने का अधिकार केंद्र को नहीं होना चाहिए लेकिन फिर भी हमें इस्तिती को देखते हुए भेद करना चाहिए गुजरात की सरकार गिर गई इसके लिए हमको अपसोस नहीं करना चाहिए जहां तक इस बिल का संबंद है मैं इसकी कमियों की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ जिससे की आपको उसे ठीक करने की प्रेरणा मिले और इसको आप ठीक करके वहां का काम चलाएं इसका आशे यह भी नहीं है कि जो पार्टी सरकार चलाती है वह सब सही काम करती है लेकिन फिर भी मैं यह मानता हूँ कि जो गुजरात की सरकार गिर गई वह अच्छी बात हुई है गुजरात के लिए आपने संसर सदस्यों की जो समती बनाई थी वह एक ठीक कदम है लेकिन इस बात का आस्वासन भी आपको देना चाहिए कि राज और जिला इस्तर पर जो समतीयां आप बनाने जा रहे हैं उनको सर्वदलिय बनाएंगे ताकि जनता की जो कठनाईयां हैं वे आपके सामने प्रतेक्ष रूप से आ सकें और उनकी भावना के अनुसार वहाँ पर कुछ काम हो सके अगर ऐसी ब्यवस्था नहीं होगी और बाहर के लोगों को आप उन समतियों में रखेंगे जिनको गुजरात की समस्याओं का कुछ भी ज्यान नहीं है तो परणाम यह होगा कि आप गुजरात की समस्याओं को हल नहीं कर सकेंगे इसलिए मैं सुझाव देना चाहता हूँ की आप इसमें ऐसी कानूनी ब्यवस्था करें की जिससे बिभिन इस तरों पर सर्वदलिय समतियां बनाई जा सकें और उनके माध्यम से सरकार के सामने सुझाव आएं की वहां पर किस तरह से काम होना चाहिए परग्राफ महोदय गुजरात और ज्योगिक मामलों में अन्य राज्यों से थोड़ा भिन्न है फिर भी वहां की इस्तिती यह है कि आज भी प्रतिव्यक्ति आएं तीन सो रुपे से अधिक नहीं है आज गुजरात में अन्य राज्यों के मुकाबले सबसे अधिक कर लगे हुए है यह उचित नहीं है परग्राफ भारत की द्रश्टी से कुटीर उध्योग बड़े उध्योगों की अपेक्षा अधिक लावदायक है पहली बात तो यह है कि भारत एक गरीब देश है फुल स्टॉप दोस्तों यह थी हमारी 80 सब्द प्रत्मट से 5 मट की डिक्टेशन उम्मीद करता हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा इसी प्रकार से मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आता रहूँगा तब तक के लिए जैहिन जैभारत